इंग्लैंड के the Oval में 7 जून यानी आज से WTC 2023 का फाइनल मुकाबला खेलने के लिए भारत और ऑस्ट्रेलिया आमने सामने होगी। इस महामुकाबले के महज कुछ घंटों पहले इंग्लैंड cricket टीम के पूर्व दिग्गज ग्रीम स्वान ने एक बड़ा बयान दिया है। ग्रीम स्वान ये चाहते हैं कि WTC के फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया को हरा दे। साथ ही उनका ये भी मानना है कि फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम को इस पिच पर दो स्पिनरों के साथ नहीं उतरना चाहिए, ये सही निर्णय नहीं होगा। इसके अलावा उन्होंने इस मुकाबले को लेकर और कई पहलुओं पर भी अपनी राय रखी है। दरअसल इंग्लैंड cricket टीम के पूर्व दिग्गज ग्रीम स्वान से जियो सिनेमा पर जब वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की उनकी फेवरेट टीम के बारे में सवाल किया गया तो ग्रीम स्वान ने कहा, फिलहाल अभी ये जवाब देना काफी मुश्किल है कि हमारी फेवरेट टीम कौन सी होगी, लेकिन अगर इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया पहले गेंदबाजी करता है तो उसकी घातक गेंदबाजी उसका सबसे पसंदीदा हथियार बन सकता है। हालांकि इस समय विकेट काफी अच्छा होने की उम्मीद की जा रही है। विकेट सपाट है और तेज होगा, इसके लिए उनके तेज गेंदबाज इसका फायदा ज्यादा से ज्यादा उठा सकते हैं। और फिर ग्रीम स्वान ने अपनी चाहत सबके सामने रखी। उन्होंने कहा, भारतीय टीम के पास कुछ बेहतरीन गेंदबाज हैं, इसलिए इस सवाल का जवाब देना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं, एक इंग्लिशमैन होने के नाते मैं भारतीय टीम द्वारा ऑस्ट्रेलिया को हराते हुए देखना पसंद करूंगा। ओवल में काफी उछाल देखने को मिल सकती है। ये मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम की लाल मिट्टी वाली पिच के जैसा व्यवहार करती हुई नजर आ सकती है। इसके बाद भारतीय टीम को सलाह देते हुए ग्रीम स्वान ने कहा कि इस पिच पर भारतीय टीम को दो स्पिनरों के साथ नहीं उतरना चाहिए। उन्होंने कहा, इस मुकाबले में जैसे जैसे खेल आगे बढ़ेगा उछाल देखने को मिलेगा, इसलिए लगातार गेम में बने रहने के लिए और दूसरी पारी में स्कोर का बचाव करने के लिए स्कोरबोर्ड पर ज्यादा से ज्यादा रन टांगने होंगे। तेज गेंदबाजों के अलावा ये स्पिन गेंदबाजों के लिए भी अच्छी जगह है, लेकिन मैं कंफर्म नहीं हूं कि यहां पर दो स्पिनरों को खेलने का मौका दिया जाएगा। इस पिच पर दो स्पिनरों को खेलने का मौका देना शायद सही निर्णय नहीं होगा। अब आप बताइए, आप किसे देखना चाहते हैं प्लेइंग 11 में और क्या है आपकी WTC final की प्लेइंग 11? कमेंट सेक्शन में हमें अपनी प्लेइंग 11 जरूर बताएं।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।